हेलो दोस्तों, आज की ब्रेकिंग न्यूज़, बड़ी खबरें, मुख्य समाचार और ताज़ा तरीन हेडलाइंस के साथ मैं गोपाल मिश्रा हाजिर हूँ लेकर Aaj Ka Akhbar सुन लिया, समझो, पढ़ लिया। दोस्तों, आज तारीख है 26 अक्टूबर 2022 और दिन है बुधवार। आज की latest news अपडेट्स में हम जानेंगे, भारतवंशी ऋषि सुनक बने ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री। सीसीआई ने गूगल पर फिर लगाया 936 करोड़ रुपए का जुर्माना। ऑस्ट्रेलिया ने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में श्रीलंका को सात विकेट से हराया। फेमस बैंड थैक्कुडम ब्रिज ने फ़िल्म कांतारा पर लगाया गाना चोरी करने का आरोप और ऐसी तमाम बड़ी खबरों पर डालेंगे नज़र। तो चलिए फटाफट शुरुआत करते हैं आज के रोचक तथ्य के साथ। कुत्तों को इंसान का सबसे वफादार दोस्त माना जाता है, इसीलिए इनके सम्मान में नेपाल में एक खास समारोह मनाया जाता है। इसे कुकुर तिहार कहा जाता है। नेपाल में इन दिनों इस पर्व को मनाया जा रहा है। इस दिन कुत्तों को उनकी वफादारी के लिए देवदूत के रूप में पूजा जाता है। कुकुर तिहार के तहत तिलक, माला और आरती उतारकर कुत्तों को कई पकवान खिलाए जाते हैं। शायद भारत में भी इस तरह का दिन मनाया जाना चाहिए। अब सुनते हैं देश दुनिया राजनीति की सभी बड़ी खबरें। बयालीस साल के भारतवंशी ऋषि सुनक ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री बन गए हैं। कल सुनक ने बकिंघम पैलेस पहुंचकर किंग चार्ल्स से मुलाकात की। किंग ने उन्हें अपॉइंटमेंट लेटर सौंपा और नई सरकार बनाने को कहा। बकिंघम पैलेस से ऋषि प्राइम मिनिस्टर की ऑफिशियल कार से official residence ten Downing Street पहुँचे। यहाँ उन्होंने बतौर प्रधानमंत्री देश के नाम पहला संबोधन दिया। इस दौरान उन्होंने कहा, देश इस वक्त मुश्किल में है। पूर्व पीएम लिज ट्रस से कुछ गलतियाँ हुई हैं, अब हम इन्हें सुधारेंगे। बता दें कि ऋषि का जन्म ब्रिटेन में ही हुआ है, हालाँकि उनके पेरेंट्स पंजाब के रहने वाले थे। सुनक ब्रिटेन के पहले भारतवंशी और गैर श्वेत प्रधानमंत्री हैं। वे इंफोसिस के को फाउंडर नारायण मूर्ति के दामाद भी हैं। ऋषि ने अमेरिका की स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी से एमबीए किया है। दोस्तों, Aaj Ka Akhbar को अधिक से अधिक लोगों तक पहुँचाने में कृपया मेरी मदद करें और इस पॉडकास्ट को अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स व अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर ज़रूर शेयर करें। साथ ही यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फौरन सब्सक्राइब कर बेल आइकन पर टैप कर दें। तो चलिए बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ़। दिवाली के एक दिन बाद दिल्ली की हवा में प्रदूषण का स्तर खतरनाक स्तर पर पहुँच गया है। सुबह छह बजे दिल्ली का एयर क्वालिटी इंडेक्स यानी ए क्यू आई तीन सौ तेईस था। वहीं कल नोएडा का ए क्यू आई तीन सौ चौवालीस, गुरुग्राम तीन सौ इकतालीस और फरीदाबाद का ए क्यू आई तीन सौ सैंतालीस दर्ज हुआ। कल साल का आखिरी सूर्य ग्रहण पड़ा। कल का ग्रहण भारत में करीब दो घंटे तक दिखाई दिया। इसे देश के अधिकतर हिस्सों में देखा गया। ज़्यादातर जगह ग्रहण सूर्यास्त के साथ ही खत्म हुआ। भारत से पहले सूर्य ग्रहण Europe, north east Africa, Middle East और वेस्ट एशिया में दिखाई दिया। पुणे की डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने हाल ही में महिला एडवोकेट्स के लिए एक अजीब सा फरमान जारी किया था, जिसमें कहा गया कि महिला एडवोकेट्स ओपन कोर्ट में जब अपना बाल सुधारती या संवारती हैं तो कोर्ट के कामकाज में खलल पड़ता है। इसका विरोध होने के बाद अब कोर्ट ने इस फरमान को वापस ले लिया है। भारतीय सेना ने कल मंगलवार को भारत सरकार द्वारा रक्षा बलों को दी गई आपातकालीन खरीद शक्तियों के तहत फास्ट ट्रैक प्रक्रियाओं के ज़रिए 750 ड्रोन्स की खरीद के लिए एक निविदा जारी की है। इससे पहले सेना ने चीन से लगी वास्तविक नियंत्रण रेखा पर अपनी ताकत बढ़ाने के लिए रिमोट से चलने वाली 80 मिनी विमान प्रणाली की खरीद के लिए भी टेंडर जारी किए थे। पंजाब के मशहूर सिंगर सिद्धू मूसेवाला केस ने नया मोड़ ले लिया है। इस मामले में एनआईए ने सिद्धू की मुंहबोली बहन और मशहूर पंजाबी प्लेबैक सिंगर अफसाना खान को गैंगस्टर टेररिस्ट सिंडिकेट केस में समन किया है। उनसे पाँच घंटे तक पूछताछ की गई। कर्नाटक के रामनगर ज़िले के श्री कंचुगल मठ के संत बसव लिंगेश्वर का शव दीपावली के दिन पूजा के कमरे में लटका हुआ मिला। दो पेज का एक सुसाइड नोट भी मिला है, जिसमें उन्हें ब्लैकमेल करने वालों के नाम लिखे हैं। कर्नाटक के शिवमोगा ज़िले में हिंदू संगठन से जुड़े कार्यकर्ता पर तीन अज्ञात लोगों ने हमला कर दिया। कार्यकर्ता को जान से मारने की कोशिश की गई, लेकिन वह बच गया। इन लोगों ने हिंदुओं के खिलाफ नारेबाजी की और अपशब्द भी कहे। हमलावरों ने मास्क पहन रखा था। रात में ही हिंदू संगठनों ने अस्पताल के बाहर जमकर विरोध प्रदर्शन किया। उधर गुजरात के वडोदरा में दिवाली की रात में सांप्रदायिक हिंसा भड़क गई। मुस्लिम मेडिकल कॉलेज के पास पटाखे चलाने को लेकर विवाद शुरू हुआ। इसके बाद एक पक्ष ने स्ट्रीट लाइट बंद करके पथराव शुरू कर दिया। इसके बाद दंगाइयों ने सड़क किनारे खड़ी गाड़ियों और साजो सामान को जलाना शुरू कर दिया। यहाँ तक कि दंगाइयों ने पुलिस अफसरों पर भी पेट्रोल बम फेंके। अरुणाचल प्रदेश की राजधानी ईटानगर के एक मार्केट में 700 दुकानों में आग लग गई। आग किस कारण से लगी, इसकी वजह अभी साफ़ नहीं हो पाई है। बांग्लादेश में साइक्लोन सितरंग से 24 लोगों की मौत हो गई है। सितरंग ने भारत में भी दस्तक दे दी है। मौसम विभाग ने असम, मेघालय, मिजोरम और त्रिपुरा में रेड अलर्ट जारी किया है। रेड अलर्ट का मतलब है कि इन राज्यों में भारी से बहुत भारी बारिश होने की संभावना है। युगांडा के एक स्कूल में मंगलवार सुबह आग लग गई। हादसे में 11 बच्चों की मौत हो गई, छह घायल हुए हैं। अमेरिका के मिसौरी राज्य के एक हाई स्कूल में फायरिंग हुई। घटना में एक महिला और एक छात्रा की मौत हो गई, छह लोग घायल हुए हैं। पुलिस ने हमलावर को मार गिराया। अमेरिका के व्हाइट हाउस में भी दिवाली मनाई गई। राष्ट्रपति जो बाइडेन ने दिए जलाकर इसकी शुरुआत की। अब सुनते हैं Business वर्ल्ड की latest news. Search engine Google पर भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग यानी सीसीआई ने एक बार फिर जुर्माना लगाया है। प्ले स्टोर नीतियों में अपनी दबदबे की स्थिति का दुरुपयोग करने के लिए सीसीआई ने गूगल पर 936 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया। अक्टूबर माह में यह दूसरी बार है जब गूगल पर इस तरह की कार्रवाई हुई है।
दिवाली के बाद भारतीय शेयर बाजार में दूसरे कारोबारी दिन यानी कल मंगलवार को गिरावट देखने को मिली। सेंसेक्स दो सौ सत्तासी अंकों की गिरावट के साथ उनसठ हजार पाँच सौ तैंतालीस पर बंद हुआ। निफ्टी चौहत्तर अंक गिरकर सत्रह हजार छह सौ छप्पन पर क्लोज हुआ। सेंसेक्स के तीस में से बीस शेयरों में गिरावट देखने को मिली। व्हाट्सएप की सर्विसेज मंगलवार को दुनिया के कई देशों में करीब डेढ़ घंटे डाउन रही। जानकारी के मुताबिक व्हाट्सएप ने दोपहर साढ़े बारह बजे काम करना बंद किया था। करीब डेढ़ घंटे बंद रहने के बाद दोपहर दो बजकर छह मिनट पर इसने वापस काम करना शुरू किया। सरकार ने व्हाट्सएप की पेरेंट कंपनी मेटा से इस गड़बड़ी को लेकर रिपोर्ट मांगी है। इंडियन ट्रैक्टर मार्केट का साइज 2030 तक 12.7 बिलियन डॉलर तक पहुंचने की उम्मीद है। ट्रैक्टर जंक्शन की सीईओ अनिमेश अग्रवाल ने कहा कि प्री ओन्ड ट्रैक्टर मार्केट भी उतना ही बड़ा है जितना कि नया मार्केट। यह करीब 10 बिलियन डॉलर का मार्केट है। बायोकॉन की एग्जीक्यूटिव चेयरपर्सन किरण मजूमदार शॉ के पति जॉन शॉ का निधन हो गया है। उन्होंने सोमवार सुबह बेंगलुरु के एक प्राइवेट हॉस्पिटल में अंतिम सांस ली। वह तिहत्तर वर्ष के थे। जानी मानी कंपनी यूनिलीवर के कई शैम्पू ब्रांड्स में कैंसर पैदा करने वाले केमिकल पाए गए हैं। कंपनी ने डव, नेक्सस, सॉव और ट्रेसमी एरोसोल ड्राई शैम्पू को अमेरिकी बाजार से वापस मंगाया है। इनमें बेंजीन की मौजूदगी पाई गई है। इस केमिकल से कैंसर हो सकता है। अब सुनते हैं खेल जगत के मुख्य समाचार। वर्ल्ड चैंपियन ऑस्ट्रेलिया ने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में जोरदार वापसी की है। पहले मैच में न्यूजीलैंड से हारने के बाद उसने अपने दूसरे मुकाबले में श्रीलंका को सात विकेट से हरा दिया। श्रीलंका ने ऑस्ट्रेलिया के सामने जीत के लिए एक सौ अट्ठावन रन का टारगेट रखा था। ओपनर पथुम निशांका ने 40 और चरित असलांका ने नाबाद सैंतीस रन की पारी खेली। जवाब में ऑस्ट्रेलिया ने 16.3 ओवर में तीन विकेट खोकर टारगेट हासिल कर लिया। Man of the match Marcus Stoinis ने धमाकेदार बल्लेबाजी करते हुए सिर्फ 18 बॉल में उनसठ रन बना डाले। उन्होंने 17 बॉल में अपनी 50 पूरी की। ये किसी भी ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाज का सबसे तेज अर्धशतक है। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के पहले राउंड से बाहर होने वाली वेस्टइंडीज टीम के कोच फिल सिमंस ने इस्तीफे का ऐलान कर दिया है। वे दिसंबर में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ दो टेस्ट मैचों के बाद इस्तीफा देंगे। भारतीय मूल के ऋषि सुनक के ब्रिटिश पीएम बनने पर लोग क्रिकेटर आशीष नेहरा को भी बधाई दे रहे हैं। दरअसल दोनों के चेहरे काफी मेल खाते हैं। कुछ यूजर्स ने नेहरा का मोदी विराट के साथ एक फोटो शेयर करते हुए कमेंट किया। एक यूजर ने लिखा, आशीष नेहरा को ब्रिटेन का पीएम चुन लिया गया है, उन्हें बधाई। लोग ये भी कह रहे हैं कि दोनों यानी ऋषि सुनक और नेहरा कुंभ मेले में बिछड़ गए थे। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि यदि आज का अखबार आपको पसंद आ रहा हो तो इस वीडियो को अपनी एक प्यारी सी लाइक देकर सपोर्ट करना ना भूलें और साथ ही इसे उन मित्रों के साथ जरूर शेयर करें जो बिना समय गंवाए दिन भर की बड़ी खबरों को सुनना चाहते हों। तो चलिए अब सुनते हैं मनोरंजन जगत की कुछ बड़ी खबरें। ऋषभ शेट्टी की फिल्म कांतारा ने बॉक्स ऑफिस पर धमाल मचा दिया है। इसी बीच अब फिल्म को लेकर एक विवाद भी शुरू हो गया है। दरअसल केरल के फेमस बैंड थैकुडम ब्रिज ने कांतारा के फिल्म मेकर्स पर उनका गाना चोरी करने का आरोप लगाया है। बैंड ने बताया कि कांतारा का गाना वाराह रूपम उनके गाने नवरसम की कॉपी है। इतना ही नहीं, बैंड ने कहा कि वो इस मामले को कोर्ट तक लेकर जाएँगे। अक्षय कुमार की फ़िल्म राम सेतु रिलीज़ हो चुकी है। फ़िल्म में ये जानने की कोशिश की जा रही है कि तमिलनाडु और श्रीलंका के बीच बने हुए राम सेतु को प्रभु श्री राम ने बनाया या फिर ये प्रकृति का कोई करिश्मा है। फ़िल्म में अक्षय को नास्तिक दिखाया गया है, हालाँकि वो फैक्ट से छेड़छाड़ नहीं करते हैं। फ़िल्म जहाँ कागज़ पर अच्छी उतारी गई है तो वहीं तकनीकी तौर पर थोड़ी कमज़ोर है। वीएफएक्स भी बेहतर नहीं है। कल रिलीज़ हुई फ़िल्म थैंक गॉड दर्शकों को गुदगुदाने में कामयाब हुई है। अजय देवगन और सिद्धार्थ मल्होत्रा की एक्टिंग लोग काफ़ी पसंद कर रहे हैं। दिवाली के दिन ब्रिटेन में ऋषि सुनक को बतौर प्रधानमंत्री चुना गया। इस पर अमिताभ बच्चन ने बेहद अलग अंदाज में बधाइयाँ दी। उन्होंने लिखा, भारत माता की जय। अब ब्रिटेन के पास भारत की ओर से प्रधानमंत्री के रूप में एक नया वॉयसरॉय है। और अब आज की रोचक खबर। अगर आप भी किसी को अपना मोबाइल रिपेयर करने के लिए देते हैं तो सावधान हो जाइए। मुंबई में एक शख्स को फ़ोन रिपेयर करवाना महँगा पड़ गया। रिपेयर करने वाले ने कस्टमर का बैंकिंग ऐप एक्सेस कर लिया। इसके बाद उसकी एफडी यानी फिक्स डिपॉजिट तोड़कर दो लाख बीस हज़ार रुपए अपने अकाउंट में ट्रांसफ़र कर लिए। घटना मुंबई में रहने वाले पंकज कदम के साथ हुई। रिपेयर वाले ने जानबूझकर पंकज को सिम नहीं निकालने दिया और ये फ्रॉड कर डाला। आप भी अगर अपना मोबाइल रिपेयर के लिए देते हैं तो सिम निकालना ना भूलें। तो दोस्तों, ये हो गए आज के प्रमुख समाचार पत्रों में छपी ताज़ा तरीन खबरें। अब समय है कल पूछे गए प्रश्न का उत्तर देने का। कल मैंने पूछा था, इनमें से कौन केरल का राज्यपाल है? आरिफ खान, भगत सिंह कोश्यारी या ओम बिरला? सही जवाब है आरिफ खान। जिन्होंने भी सही उत्तर दिया उन्हें बधाई। और अब आज का सवाल, आज का सवाल है कि इनमें से कौन ब्रिटिश पीएम का ऑफिशियल रेजिडेंस है? A seven race course road, B eighth avenue या सी टेन डाउनिंग स्ट्रीट। कृपया कमेंट के माध्यम से अपना उत्तर ज़रूर दें। आज का अखबार अंत तक सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। And once again I request you to please subscribe Aaj Ka Akhbar YouTube channel and share this podcast with your friends. तो कल फिर होगी मुलाकात, क्योंकि हर दिन हर बार लेकर आता हूं मैं आज का अखबार। तब तक के लिए नमस्कार।